नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे हैं और इसमें हमने रीतिकाल को लगभग समाप्त कर लिया है, जिसको हमने दस भागों में विभाजित किया और दस भागों में हमने जो भी इसके महत्वपूर्ण कवि थे या उनकी जो प्रमुख रचनाएँ थी, उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य थे, उन सब के बारे में हमने अच्छे से discuss कर लिया था। और इसके अलावा भी बहुत सारे कवि और बहुत सारे जो लेखक थे वो रीतिकाल के अंतर्गत आते हैं, लेकिन उनकी जो महत्वता है वो कहीं ना कहीं उन रचनाकारों से थोड़ी सी कम है, इसलिए हमने उनको इसमें discuss नहीं किया है। लेकिन जो चीज़ें मुझसे छूट गई हैं हमारे दस पार्ट्स में, उनको आप, मैं समझता हूँ कि आप फिर से अपने पास, आपके पास जो भी बुक्स हैं उनसे उसको देखेंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ugc net की परीक्षा में बहुत सारी चीज़ें जो बिल्कुल कम होती हैं या जिनका ज़्यादा महत्व नहीं होता है उनको भी पूछ लिया जाता है। तो इसलिए आपके पास जो भी किताबें हैं वहाँ से आप उन चीज़ों को एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो आज हम इसके अंतर्गत देखिए क्या पढ़ रहे हैं कि जो, जो रीतिकालीन कवि हैं उनकी जो प्रमुख काव्य pnktiyan हैं, कई बार आपने देखा होगा कि परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि जो भी महत्वपूर्ण pnktiyan हैं उनको पूछ लिया जाता है या ये किसकी हैं, या कई बार उनको मिलान में दे दिया जाता है। तो मैंने आपके बीच में सिर्फ वो pnktiyan रखी हैं जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थी या जो पूर्व में कहीं ना कहीं किसी ना किसी परीक्षा में पूछी गई हैं, तो सिर्फ वही pnktiyan मैंने यहाँ पर रखी है। लेकिन इसके अलावा बहुत सारी pnktiyan आपको गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे वाली पुस्तक में मिल जाएगी। आप डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ेंगे, वहाँ पर भी रीतिकाल की बहुत सारी रचनाएं और बहुत सारी जो आपकी काव्य pnktiyan हैं वो मिल जाएंगी। आप चाहे कोई भी दूसरी पुस्तक ले लो या हेल्प बुक ले लो, गाइड बुक ले लो, उसमें आपको थोड़ी बहुत आपकी जो काव्य pnktiyan हैं वो मिल जाएंगी रीतिकाल से संबंधित, और ये बहुत महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पर मेनली वही हैं जो प्रीवियस ईयर पेपर में या नेट की या फिर दूसरी हिंदी की जो परीक्षाएं हुई हैं वहाँ पर जो रखी गई थी वही मैंने आपके बीच में रखी हैं। तो चलिए सबसे पहले हम रीति सिद्ध कवियों के बारे में देख लेते हैं कि रीति सिद्ध कवियों की जो प्रमुख pnktiyan कौन-कौन सी थी। जो रीति सिद्ध कवियों में प्रमुख कवि हैं देखिए देवभूषण इत्यादि, उनकी ही आप मैक्सिमम जो pnktiyan हैं जो पूर्व में पूछी गई हैं वही मैंने यहाँ पर रखी है। देव की जो दो pnktiyan हैं देखिए जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, कई बार इनको परीक्षा में पूछा जाता है। तो इसमें जो सबसे पहली पंक्ति है देखिए, अभिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणा लीन, अधम व्यंजना रस बिरस उल्टी कहत नवीन। तो देखिए देव जो है ये कवि और आपके जो दूसरे लक्षण ग्रंथकार या जिसको आप कह सकते हैं कि ये आचार्य और कवि दोनों रूप में प्रसिद्ध हुए हैं देव। तो इसलिए इनकी यहाँ पर जो पंक्ति है देखिए ये किससे संबंधित है, आपकी काव्य से संबंधित है। ये कहते हैं कि अभिधा क्या है, वही उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणा लीन अधम व्यंजना रस विरस उल्टी कहत नवीन। तो ये वाली पंक्ति बहुत बार रिपीट होती रहती है ugc net की परीक्षा में भी या दूसरी हिंदी से रिलेटेड जो भी आपकी परीक्षाएं होती हैं वहाँ पर इस पंक्ति को कई बार पूछा गया है, तो आपको इसको याद रखना ज़रूरी है। हालांकि ये बहुत कॉमन सी चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी कई बार हमारे माइंड से स्किप हो जाती है, तो इसलिए ये लेक्चर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, क्योंकि जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वही मैंने यहाँ पर रखी हैं। दूसरी इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्ति है देखिए, सांसन ही समीर गयो अरु आंसुन ही सब नीर गयो ढरी। तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है? ये भी देव की ही पंक्ति है। तो हो सकता है कई बार इन पंक्तियों में आपको पूछा जाए कि इसमें आपने देखा होगा कि अलंकार कौन सा है, है ना, तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। अलंकार से रिलेटेड कि अलंकारों की आपने पहचान कैसे करनी है, ये आपको आपके पास कोई भी ग्रामर की अगर पुस्तक होगी तो उसको देख लीजिएगा। हिंदी की जो एक पुस्तक आती है, ठीक है, सामान्य हिंदी, जिसमें आपको सारी चीज़ें ग्रामर के साथ साथ जो आपका हिंदी व्याकरण है उसके साथ साथ आपको उसमें हिंदी साहित्य के जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो भी उसमें बताए गए हैं। तो आप अलंकारों की पहचान के लिए आप उस पुस्तक को ज़रूर पढ़िएगा, हिंदी साहित्य सामान्य हिंदी की बुक जो है, ठीक है, आपकी लूसेंट की आती है, उसको आप देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपके पास गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे का हिंदी भाषा और साहित्य का जो वस्तुनिष्ठ इतिहास है उसको आप देखेंगे तो उसमें भी आपके जो अलंकार है वो अच्छे से डिफाइन किए हैं कि किस अलंकार की क्या विशेषता होती है या पहचान आप कैसे सकते हैं अलंकारों को। नेक्स्ट देखिए, शिवा को बखानों की बखानों छत्रसाल को। तो ये वाली पंक्ति किसकी है? देखिए ये है भूषण की। तो भूषण एकमात्र इनको कवि माना जाता है किस तरीके का, जो आपके रीतिकाल में इनको माना जाता है एक तरीके से वीर रस के उद्गार माना जाता है इनको, ठीक है, कि एकमात्र वीर रस के कवि जो हैं वो कौन है, भूषण है। या फिर इनको बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि ये आपके रीतिकाल में एकमात्र जो राष्ट्रीय कवि हैं, ठीक है। ये चीज़ किस किसके संबंध में है, ये है भूषण के संबंध में। और इनकी जो ये पंक्ति है देखिए, शिवा को बखानो की बखानो छत्रसाल को, तो ये वाली जो इन्होंने पंक्ति कही है देखिए, ये किसके लिए कही थी, ये इन्होंने कही थी भूषण की पालकी को जब कंधा लगाया था महाराज छत्रसाल ने, तो तब इन्होंने ये वाली पंक्ति कही थी। तो छत्रसाल के ये आश्रय में रहते थे भूषण। अगली जो इनकी पंक्ति है देखिए, ये भी प्रीवियस ईयर में पूछी गई है कहीं कि ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहन बारी ऊंचे घोर मंदिर रहाती हैं, तो ये भी भूषण की ही प्रमुख पंक्ति है। नेक्स्ट देखिए, आगे के कवि रीझ है तो कविताई न तो राधा कन्हाई सुमिरन को बहानो है। तो ये वाली पंक्ति किसकी है देखिए, ये है दास की। तो दास का पूरा नाम क्या है देखिए, इनका जो पूरा नाम है वो है भिखारी दास, ठीक है। और इनका अगर हम रचनाकाल की बात करें देखिए 1728 से 1750 तक इनका रचनाकाल माना जाता है। और जो भिखारी दास है ये कवि और आचार्य के रूप में भी ये भी क्या हुए हैं, एक तरीके से प्रसिद्ध हुए हैं, ठीक है, जो रीतिकाल के अंतर्गत आते हैं। और ये रीति सिद्ध कवियों की जो प्रमुख pnktiyan थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। आगे अब हम देख लेते हैं अन्य जो रीति रीतिबद्ध सॉरी रीतिबद्ध जो कवि हैं उनकी जो प्रमुख pnktiyan हैं। देखिए सबसे पहले इसमें पद्माकर हैं। पद्माकर की जो आश्रयदाता रहे हैं ये जयपुर नरेश जो थे, ठीक है, और जयपुर नरेश जो प्रताप सिंह थे उन्होंने पद्माकर को कविराज शिरोमणि की उपाधि दी थी। तो पद्माकर के बारे में हालांकि हमने पहले प्रीवियस जो हमारे लेक्चर हुए हैं वहाँ पर अच्छे से discuss कर लिया है, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ और इनकी pnktiyan ही रख रहे हैं। तो ये कहते हैं कि मीनागढ़ बम्बई समंद मंद राज बंग, तो ये पंक्ति किसकी है? ये पद्माकर की प्रमुख पंक्ति है। ये वाली जो पंक्ति इन्होंने कही है, देखिए ये इन्होंने आपकी जो मीना मीनागढ़ बम्बई समंद मंद राज बंग, ये पंक्ति इन्होंने कही है दौलत राम सिंधिया की मृत्यु पर। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किसकी मृत्यु पर पद्माकर ने ये पंक्ति कही है, मीनागढ़ बम्बई समंद मंद राज बंग, तो ये है दौलत राय दौलत राम सिंधिया की मृत्यु पर। आगे है देखिए साजी चतुरंग चमू जंग जतीबे के हेतु हिम्मत बहादुर चढ़त फर फल फैल पे, तो ये वाली पंक्ति भी किसके संबंध में इन्होंने कही है? हिम्मत बहादुर के संबंध में कही है। तो जिनका नाम अनूपगिरी, राजा अनूपगिरी जो थे उनको हिम्मत बहादुर के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। तो उनके आश्रय में ये रहते थे और इसी राजा के लिए इन्होंने क्या लिखी थी? हिम्मत बहादुर बिरुदावली लिखी थी। और हमने लास्ट जो हमारा लेक्चर हुआ था उसमें ये भी discuss किया था कि जो हिम्मत बहादुर थे उनको उनके राज्य में जो ठाकुर कवि हुए हैं, देखिए ये जब इनकी सभा में आए तो उन्होंने तलवार निकाली थी और कही थी कुछ pnktiyan कि सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, ठीक है, ये वाली पंक्ति ठाकुर ने कही है हिम्मत बहादुर के लिए। और हिम्मत बहादुर के जो आश्रय में रहते थे पद्माकर, और पद्माकर के साथ जो ठाकुर थे उनकी नोकझोंक होती रहती थी, ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है देखिए पद्माकर की अगली पंक्ति जो आखर लगाया लेत लाखन की सामा हो, तो ये भी किसकी पंक्ति है? ये पद्माकर की महत्वपूर्ण पंक्ति है। नेक्स्ट है देखिए रसलीन, तो रसलीन का पूरा नाम क्या है? ये हमने पहले discuss कर लिया था कि सैयद गुलाम नबी है ना, ये नाम किसका है? रसलीन का पूरा नाम है। और इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्ति देखिए ये कई बार परीक्षा में पूछी गई है कि अमीय हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार, तो ये वाली पंक्ति बहुत बार परीक्षा में पूछी जाती है, इसको आपने याद रख लेना है। फिर उसके बाद है देखिए दृगन जोरी मुस्काए अरु बहु दो दुआ नचाए, तो ये किसकी पंक्ति है? ये भी रसलीन की ही महत्वपूर्ण pnktiyan हैं। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण जो रीतिबद्ध कवि थे उनकी जो 10 महत्वपूर्ण pnktiyan हैं जो प्रीवियस ईयर पेपर में ugc net या फिर अन्य हिंदी से रिलेटेड की परीक्षा में पूछी गई थी, वो मैंने आपके बीच में रख दी है कि ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इनको बहुत बार रिपीट किया गया है, हो सकता है इसको पूछा जाए या इससे रिलेटेड जो अन्य pnktiyan हैं वो आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो जो जो पूछी गई हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं।
अब हम देख लेते हैं जो रीति सिद्ध कवि हुए हैं उनकी जो प्रमुख पंक्तियां कौन कौन सी हैं। तो यहाँ पर रीति सिद्ध कवियों में सिर्फ और सिर्फ बिहारी को ही फोकस किया गया है, जितनी भी परीक्षाएं पहले हुई हैं। इसके अलावा अन्य जो कवि हैं उनकी पंक्तियां बहुत ही कम या तो न के बराबर पूछी गई हैं। तो इसलिए बिहारी की जो महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, बिहारी सतसई जो हमारी एक ही इनकी रचना है देखिए, जिसमें सात सौ तेरह दोहे माने जाते हैं, वहीं से उन्हीं सात सौ तेरह दोहों में से कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पूछा ही जाता है। तो जो जो पूछी गई हैं, जो जो बार बार रिपीट हो रही थी, वो मैंने आपके बीच में इससे भी रख दी हैं। तो पहली जो महत्वपूर्ण इनकी पंक्ति है देखिए, नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, अली कली ही सो बंधियो आगे कौन हवाल। तो ये वाली बहुत बार सुनाई भी जाती है, बताई भी जाती है बिहारी के संदर्भ में कि बिहारी जो जयपुर नरेश थे उसके लिए उन्होंने ये कही है, ठीक है, राजा जयसिंह के लिए, ठीक है। तो नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, अली कली ही सुबंध्यो आगे कौन हवाल, बिहारी, ठीक है। तंत्रीनाद कवित रस सरस राग रति रंग, तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है, ये बिहारी की ही है। और कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, ठीक है, तो ये पंक्ति भी बहुत बार पूछी जाती है और इसमें भी अलंकार से रिलेटेड ये पंक्ति ज़्यादा पूछी जाती है, तो इसलिए इसमें कौन सा अलंकार है ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और आगे जो देखिए, कहत नटत रीजत खीजत मिलत खिलत लजियात, तो इसमें भी आपको देख रहे हैं कि एक तरीके से लयात्मकता है, है ना। तो इसमें भी ज़्यादातर संभावना कहाँ से बनेगी इसको कि इसमें क्या भाव छुपा हुआ है या कौन सा अलंकार छुपा हुआ है, ये सारी चीज़ें इसमें discuss होंगी। हालांकि अलंकारों से रिलेटेड हम जो अपना लेक्चर करेंगे वो हमारा जो थर्ड यूनिट है, जहाँ पर हम काव्यशास्त्र के बारे में पढ़ेंगे, वहाँ पर हम विस्तार से इन चीज़ों को जानेंगे। अभी फ़िलहाल हम यहाँ पर सिंपल ये रख रहे हैं कि ये पंक्ति किसकी है। तो इन ऐसी इस तरीके की जो पंक्तियाँ हैं ज़्यादातर आपको दूसरे सेंस में ही पूछी जा सकती हैं, ऐसे पूछने की संभावना इनकी कम है कि ये किसकी पंक्तियाँ हैं। तो इसमें अलंकार या दूसरी चीज़ें क्या क्या हैं वो ज़्यादा पूछने की संभावना रहती है। तो कहत नटत रिजत खीजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैन ही सो बात। तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है, बिहारी की प्रमुख पंक्ति है जो बिहारी सतसई से ली गई है। आगे है देखिए, इसके बाद रीति सिद्ध कवि बिहारी की जो प्रमुख पंक्तियां हैं, मेरी भव बाधा हरो राधा नागर सोई, जातन की छाई परे श्याम सरित हरित दूती हुई। तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है, ये भी बिहारी की ही पंक्ति है। सुहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि सैल पर आतव परियो प्रभात। पंक्ति किसकी है, बिहारी की ही है। पत्रा ही तिथि पाइए वाघर के चहुं पास, नित प्रति पुण्य रही आनन ओप उजास। तो ये जो भी सात प्रमुख पंक्तियां थी बिहारी की हैं और ये प्रीवियस ईयर पेपर में पूछी गई हैं, तो आपके बीच में मैंने इनको भी रख दिया है। अब हम देख लेते हैं जो रीतिकालीन आपके रीति मुक्त कवि हुए हैं, जो तीसरी धारा के कवि माने जाते हैं, है ना, जो आखिरी धारा है रीति मुक्त, ठीक है, उसमें हम देखते हैं कि जो रीति मुक्त कवि की जो प्रमुख पंक्तियां हैं देखिए वो कौन कौन सी हैं। इसमें घनानंद का नाम प्रमुखता से लिया जाता है और घनानंद की जो ये पांच महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं इन पंक्तियों को आपके 2004 से लेकर के 2020 तक आप देखेंगे कहीं ना कहीं ये ही पंक्तियां रिपीट बार बार होती रही हैं। और एक महत्वपूर्ण चीज़ आपके लिए ये है दोस्तों कि बहुत जल्द हम 2004 से लेकर के 2020 तक के जितने भी क्वेश्चन हैं आज तक के ugc net के, वो हम सारे के सारे आपको व्याख्या सहित लाने जा रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप उन प्रश्नों को लें तो आप Hindi Sahitya warta चैनल के साथ जुड़े रहिए। आपको हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें भी हम बहुत सारे क्वेश्चंस discuss करते हैं, तो आप चाहें तो उसके साथ भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हम क्विज के माध्यम से बहुत सारे क्वेश्चन करते रहते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो देखिए, घनानंद के जो पांच महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं वो हैं अति सूधों सने को मार्गु हैं, जहां नेकु स्यानप बांक नाही। तो ये वाली पंक्ति न जाने कितनी बार परीक्षा में पूछी गई है नेट और अन्य परीक्षाओं में। हीन भय जलमीन अधीन कहा कछु मुआ कुलानी समाने, तो ये भी पंक्ति घनानंद की है। राबरे रूप की रीति अनूप नयो नयो लागत ज्यों ज्यों निहारिए, ठीक है, तो ये भी घनानंद की पंक्ति है। घनानंद के संबंध में बहुत सारी चीज़ें हैं। मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में मीर मुंशी थे और निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे, वैष्णव संप्रदाय अपना वैष्णव हो गए थे, है ना। तो ये सारी चीज़ें इनके बारे में कही जाती हैं और सुजान इनकी प्रेमिका मानी जाती है। झलके अति सुंदर आनन गौर छके दृग राजत राज कानन छावे, तो ये वाली पंक्ति भी किसकी है? घनानंद की है। लोग है कवित बनावत मोही तो मेरे कवित बनावत, तो ये वाली पंक्ति भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये घनानंद की जो पांच बेस्ट इनकी पंक्तियां मानी जाती है, जो बार बार रिपीट होती हैं, वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। इनको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए अब हम देख लेते हैं अन्य जो रीति मुक्त कवि हुए हैं उनकी प्रमुख पंक्तियां कौन-कौन सी हैं। तो यहाँ पर बोधा की जो पंक्ति है जो बार बार रिपीट होती है, हालांकि इनके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती ज़्यादा, लेकिन फिर भी इनकी जो प्रमुख पंक्तियाँ हैं वो यही हैं। देखिए, यह प्रेम को पंथ कराल महातरवारी की धार पे धावनो है, तो ये किसकी है? बोधा की है। और दूसरी इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्ति है देखिए, जान मिले तो जहान मिले, नहीं जान मिले तो जहान कहाँ के। तो बोधा की जो प्रेमिका थी वो कौन थी? सुभान थी, ठीक है। तो बोधा और ठाकुर में हमने बहुत सारे अंतर आपको बता दिए थे। आपको अभी तक अगर वो चीज़ें मालूम नहीं है तो आप हमारा जो लास्ट लेक्चर हुआ है आपका रीति मुक्त काव्यधारा के ऊपर, उसको आप जाके देख सकते हैं। वहाँ पर हमने अच्छे से बताया है कि इनमें कौन-कौन सी सिमिलैरिटीज़ हैं, ठीक है। ढेल सो बनाया आया मेलत सभा के बीच, तो ये ठाकुर की पंक्तियां हैं, इनको भी हमने विस्तार से वहां पर discuss किया था कि ये पंक्ति इन्होंने क्यों कही है, है ना। आगे इसी पंक्ति को इन्होंने लिखा है, देखिए, लोगन कवित की वो खेल करी जानो है कि लोगों ने कवित को क्या माना है, कविता की एक खेल है। तो ये भी किसने कहा है? ये ठाकुर ने कहा है और ठाकुर की ये प्रमुख पंक्ति है। सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, तो इस पंक्ति को भी हमने अच्छे से डिस्क्राइब किया है कि ये कब इन्होंने किसके लिए कही थी और ये किसकी पंक्ति है, तो ये ठाकुर की है। तो रीति मुक्त कवियों की जो प्रमुख पंक्तियां थी ये आपके बीच में रख दी गई हैं।
तो फिलहाल इतने जो महत्वपूर्ण pnktiyan थी, जो जो भी थी प्रीवियस ईयर पेपर में पूछी गई थी, वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, रीति मुक्त कवि बहुत ज़्यादा हुए हैं, लेकिन उनकी पंक्तियों को उतनी ज़्यादा महत्वता नहीं दी गई है जितनी इन कवियों को या इन पंक्तियों को दी गई है जो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। तो आप चाहें इन अपनी जो नोटबुक है उसमें निकाल उतार सकते हैं, या फिर अगर आप इसको पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।